गुड़ मॉणिंग दोस्त। मैं गई हूँ आजाद मार्केट यानि कि सदर मार्केट करॉखरी मार्केट और यहां पर बहुत सुन्दर सुन्दर यह कप प्लेट और बाउल डाइप के यह सारे यह मतरब बहुत जितने तो वौवाले हैं ये उसे स्टाइल के हैं लेगन बहुत क्यूट लग रहे थे बहुत सुन्दर लग रहे थे और मैं लेना चाहा रही थी बहुत ही अच्छी लगरे थे लेकिन बहानी का कि ये तु दरजन के दरजन जाते हैं क्योंकि हल्के ताइप में हूते इतने हल्के भी नहीं अगर हम घर में आराम से यूज कर सकते हैं ऐसा निया बीडियो को छोड़के मत जाना खाडी बबली का बीडियो में इसी वीडियो में एड किया है और डिप्टी गंज मार्केट कॉह पर ट्रिप्टिस प्लेट है और इतने भर भर के यहां पे समान रहता है और घर का पूरा बत्वनमी जाता है एलोक को और यह जो सेत ना एएuche निचे से प्लेट भी और और इस टैप के सेट भी आप स्टों को सेट भी तो प्लेट भी बनाव में लीके जो सब्लीट मार्केट में बहुत सस्ते रेट में मिल जाएंगे आ यह देखिए यह बंठा है और इसाड़ी 400-500 रुपे का था और किलो के हिसाब से बर्तन मिलती है यहां पे मतलब जैसे हम दुकान में जाते हैं एक-एक लेते हैं तो वहां पे तो नाप के मिलता है मतलब तोल के मिलता है किलो के भावने मिलता यहां पे तो किलो के किलो मिलते हैं बहुत सस्ती रेट में साट रुपे का पेन मिलेगा यह देखिए यह साट रुपे का है ऐलुमुनियम का केक बनाने का है बीस रुपे का मैं तो चौक गई जब मैंने ना यहां के रेट देखे तो यह देखिए यह वाली पराद जो है ना यह पराद टाइब के तो यह है 60 रुपे की कोई मतलब छोटी साइज के 30 रुपे की 40 रुपे की तो भर भर के यहां से ना बरतन ले सकते हैं हम लोग अगर आप लोगों को अ यह देखिए लोटा बहुत सुन्दर लोटा और मैं भी लाई थी एक लोटा यहां से और यह देखिए यह 70 रुपे का है और यह बाल्टी 1.500 रुपे की जब की 4-4-500 की बाल्टी होती है ना और अच्छा होता है किसी का हलका स्टील होता है किसी का भारी स्टील होता है वह आप पे बात है कि आप लोग कौन सा इस्टील लेते हो तो यहां पर मैंने बहुत यह देखिए यह 40 रुपे का है और अच्छा इस्टील है कोई हलका भी होता है जैसे मैंने कहा न तो यह मिल जाएगा आप लोगों को 50 रुपे का सब्जी दोने का कुछ भी दोलो उसमें बहुत सुन्दर है और प्रात सोरी और इस टाइब के यह डोंगे भी मिल जाएंगे आप लोगों को 35 रुपे 40 रुपे मतब साइच के हिसाब से थोड़ा सा बढ़ा आएगा तो 35 का आएगा और उससे बढ़ाएगा 40 का आएगा बागी यह 30 रुपे वाली था लिए सारी य और यहाँ पर इतना सस्ता बरतन मिलता है जैसे कि मैंने अभी कहा अगर आप लोगों को अपने घर गरस्ती के लिए बरतन लेने हो ना तो यहाँ चले जाओ इतने सस्ते बरतन मिल जाएंगे और यहाँ पर बेलन था यह 20 रुपे का पच्चीस रुपे का और मैंने भाया से कि भाहिया मुझे एक दे दो तो भाहिया ने बिल्गुल नहीं दिया क्योंकि हाँ पर ना कभी कभार इन लोगों का मूड होता है तो दे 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 ते यह देखे यह वाला चाटा था मैंने यह बहुत ही अच्छा लग रहा था कहरें एक नहीं देंगे तो मैंने थोड़ी से रिक्वेस्ट करी वहिया से फिर मैंने सोचा कि चलो यार कोई बात नहीं अगर उनके मालिक ने उनको अलाउड नहीं किया होगा तो तभी नहीं दे रहे होंगे यह देखिए यह अलग अलग टाइप के एक कलर यह है पिलन में भी न बहुत अच्छे-अच्छे मुलाईयम से बिलन थे और यह जैसे 20 रुपे का 30 रुपे का 10 रुपे का यह कुटन दानी यह सब यह देखिए चट्टान के चट्टान लगे हुए हैं यह यह भार एक्सपोर्ट हो रहे थे यह पैक हो रहे थे यह और इतना सारा बुड़न का समान था नहीं यहाँ पे इस पाइसी यह जो होते हैं क्या बोलते हैं को कर्ची टाइप में और यह लोटे थे ना तो यह डिडड़ सो रुपे के लोटे थे उपर वाला लोटा लिया था मैंने और अभी हम आ चुके हैं खारी बावली और खारी बावली में यहाँ पर रासन मिलता है और एसीया के सबसे बड़ी मार्केट है यह सदर मार्केट तो यहाँ पर ना यह खजूर है जो यह 100 रुपे का मिल रहा था और यहां से हॉलसेल में भी ले सकते हैं और वैसे भी ले सकते हैं ऐसा कुछ नहीं है और यह 40 रुपे का था पतला वाला खजूर एक टाइप का खजूर यह भी है और एक टाइप का यह भी है ये देखिए ये वाला अच्छा होता है बड़िया होता है ये वाला और ये कुछ पैकेट में भी पैक होते हैं यही वाले होते हैं पैकेट में पैक और ये देखिए यहाँ पर इस टाइप के ना ये जीरा 400 रुपे किलो कोई जीरा 440 रुपे किलो इस टाइप के पैकिंग मे भी होते हैं बहार लगाए होते हैं और यह दाली मिलती है यहां पर पूरे पैकिट के पैकिटी तो अभी हमने भी लिए खुब ड्राइफ रूट लिए हमने तभी हम यहां गए थे और यह देखिए यह बहार के लिए एक्सपोर्ड हो रहा है समान सारा यहीं से जाता है एसिय कि सबसे बड़ी मार्केट है और यहीं से मसाला वगेरा सारा कुछ आप लोगों को ना बनते भी दिख जाएगा और अभी अचार दिखाती हूं आपको यहां पर यह अचार बन रहा है तो यह अचार है दो सो गराम सौरी दो सो गराम ने दो सो रुपे का था यह यह दिखिए दो किलो सब दो किलो था यह और यह पांच किलो है साड़ी चार सो रुपे का यहां पर अचार भी आप लोगों को ना बहुत अच्छे रेट पे मिल जाएगा और बहुत ही अच्छा मतलब अलगी टेस्ट होगा उस अचार का यहां पर आप लोगों को सारा कुछ मिल जैसे यह सीट्स मिक्स सीट्स बहुत अच्छा होता है यह तो 600 रुपे किलो था यह जो अभी दिखाया मैंने मिक्स था जिसमें सारा कुछ चलिए आगे चलते हैं काजू बदाम किसमिस देखेंगे देखिए 240 रुपे 220 रुपे किलो के हिसाब से मिलते हैं यहां पर यह नारि ठीके हिसाब से चलिए आगे बढ़ते हैं यहां पर चैपती देखिए 360 रुपे किलो 280 रुपे किलो और 240 रुपे किलो और इसकी भी बहुत सारी बैराइटिया मिल जाएंगी आप लोग वीडियो को पॉज करके देख लेना कि कौन सी चीज कितने रुपे किलो है तो उसके ह अधर महंदी ती, 160 रुपे किलो यह पूरी पेवर पिसके आती है और उसके बाद दुकानों में अलग अलग पैकेट मेंर पीक पहता है यह वाली महंदी और ऑ हैसे भी मिल जाती है कभी का बार और जिनको कुछ मिलाना होता है उसमें मिक्स करना होता है तो वो लोग क्या करते हैं कि इसी महंदी को लेकर और अच्छे पैकेट में पैक कर देते हैं कलर के साथ यहाँ पर यह देखिए मखानों के कट्टे के कट्टे रखे हुए हैं और यह 700 रुपे किलो और मुम्फली कितने रुपे किलो है यह देखिए तो हम यहाँ पर अपने लिए पैक कराने लग गए थे 2-2 किलो बदाम, 2 किलो काजू, कुछ हमें घर के लिए भी लेने थे यह देखे 280 रुपे किलो 240 रुपे किलो किसमिस मनतब किसमिस की भी अलग-अलग बेराइटिया मिल जाएगे आपको 660 यह बदाम है और 760 वाले यह बदाम है यह देखिए यह अमेरिकन गिरी, अफगानिस्तान गिरी अफगानिस्तान का ड्राइफ्रूट सबसे अच्छा होता है यह दो सो असी यह तीन परकार के यहां पर खजूर रखे हुए है तो आपको जो लेना है ना वो ले सकते हैं यह 400 रुपे किलो है यह देखिए और यह 640 रुपे अख्रोट बहुत ही अच्छा अख्रोट था यह देखिए यह आवला है कच्छा आवला यह 1000 रुपे किलो अख्रोट और उसके बाद हम चले गए थे चाननी चौक और चाननी चौक गए पराठे वाले गली में और पराठे ना खाए तो फिर बाती क्या है तो यहां पर हम पराठे का लुपत उठा रहे हैं और हमने मंगाया है मिक्स पराठा और यह जो केली की चट्नी होती है वो इतनी सांदार होती है मैं क्या बताओं आलू की सबजी है कदू की सबजी है और कदू की सबजी है लोग बहुत अच्छा बनाते हैं और उसके बाद हम बहुत सारी शॉपिंग की हमने हम गए थे कुछ जेलरी लेने भी और जो डेकुरेट का आइटम होता है वो लेने तो यहां पर यह देखे मैं शूट कर रही हूँ यहां पर इस पक्राद की जेलरी मिलती है और यह लटकन का भी म मैंने थोड़ा सा आप लोगों के लिए ले लिया था यह दिखिए यह टाप